आग से रोकथाम, कार्यस्थल, भंडारों, औजारों इत्यादि की जानकारी और उसकी सफाई। कार्यस्थल साफ सुथरा होना चाहिए। स्वच्छता से कार्य करने पर अच्छा वातावरण बनता है। जहाँ तक संभव हो प्रत्येक उपकरण या यंत्र इस प्रकार होना चाहिए कि उनसे वातावरण दूषित न हो। भंडारों के अंदर सामान तितर बितर अथवा बिखरे हालत में नहीं होना चाहिए। प्रत्येक सामान क्रम के अनुसार पृथक रूप से उचित स्थान पर रखा होना चाहिए। खुले सामान जैसे नट बोल्ट, पिन, कीलें आदि किसी टोकरी, बिन या कंटेनर में रखना चाहिए। औजार साफ सुथरे और कार्य करने की हालत में होने चाहिए। विभिन्न कार्यों के लिए उपयुक्त औजारों का प्रयोग किया जाना चाहिए। वर्दी के उपयोग की जानकारी। वर्दी के उपयोग की जानकारी, व्यक्तिगत संरक्षा उपकरणों और उसके उपयोग तथा वैक्यूम क्लीनर का प्रयोग। वर्दी के उपयोग की जानकारी। वर्दी कर्मचारी की पहचान है, अतएव ड्यूटी पर सदैव वर्दी पहनना चाहिए। इससे कर्मचारियों के बीच एकता एवं कार्य कुशलता का एहसास होता है। व्यक्तिगत संरक्षा उपकरणों और उसके उपयोग। हाई वोल्टेज सर्किट पर कार्य करते समय रबर के दस्ताने, रबर की चटाई, इंसुलेटेड औजार आदि का प्रयोग करना चाहिए। वेल्डिंग करते समय प्रोटेक्टिव ग्लास का प्रयोग करना चाहिए। कार्य करते समय हमेशा जूते पहनें। फायर फर्नेस आदि पर कार्य करते समय ढीले ढाले कपड़े न पहनें। वैक्यूम क्लीनर का प्रयोग। वैक्यूम क्लीनर का प्रयोग ऐसे स्थान की सफाई के लिए किया जाता है जहां डस्टर, जूट आदि से नियमित रूप से हाथ से साफ न किया जा सके। इसमें धूल को उड़ाने या सोखने का ऑप्शन होता है। जहां धूल उड़ाने से कांटेक्ट के बीच जाकर हाई रेजिस्टेंस पैदा करने का खतरा हो, वहां सोखने के रूप में इस्तेमाल करते हैं, जैसे रिले रूम, एक्सचेंज आदि। इन स्थानों पर वैक्यूम क्लीनर के साफ करने से गियर की अच्छी सफाई हो जाती है तथा वातावरण शुद्ध एवं स्वास्थ्यवर्धक रहता है। विभिन्न स्थलों पर आग लगने के कारण जानना, आग बुझाना, आग लगने के कारण जानना। सर्वप्रथम आग लगने के कारणों को जानने का प्रयास करना चाहिए। साधारण नियम छः, दस और इसके सहायक नियम का पालन किया जाना चाहिए। स्टाफ, पेट्रोल वैगन, माल गोदाम, बैटरी रूम आदि जगहों पर धूम्रपान न करें अथवा खुली आग का प्रयोग न करें। आग लगने पर निम्न उपाय करें। आग के नज़दीक से फर्नीचर, रिकॉर्ड्स आदि हटा दें। यदि कोई वैगन या कोच में आग लगी हो तो उसे दूसरे वैगन से अलग कर दें। दरवाजे, खिड़कियां आदि बंद कर दें। आग पर मिट्टी या बालू डालें। फोम द्वारा आग बुझाने वाली मशीन का प्रयोग करें।
आग बुझाना। जैसे ही आग लगने की जानकारी मिले, निम्नलिखित कार्य करना चाहिए। दूसरों को आग की चेतावनी देने के लिए आग आग का शोर मचाएँ। किसी को दूसरों को बुलाने के लिए भेज दें ताकि आग बुझाने में मदद मिल सके। फायर बकेट, फायर एक्सटिंग्विशर आदि की मदद से आग को शुरुआती दौर में ही बुझाने की कोशिश करें। Railway fire brigade, CD fire brigade और अन्य रेलवे सीनियर ऑफिशियल जो ड्यूटी पर उपलब्ध हों उन्हें सूचित करते हैं। उन्हें यह भी बताएँ कि क्या क्या सामान आग के कारण नष्ट हो रहा है। यदि कोई व्यक्ति आग की चपेट में आ जाता है तो उसे तुरंत हॉस्पिटल भिजवाएँ। यदि बिजली के संयंत्रों में आग लगी हो तो बिजली की आग पर पानी का प्रयोग नहीं करना चाहिए अथवा किसी एक्सटिंग्विशर के प्रयोग से पहले मेन स्विच बंद कर दें। कमरा, कोच आदि के दरवाजे और खिड़कियाँ बंद रखें जब तक कि फायर ब्रिगेड न पहुँच जाए। आग के नज़दीक का सामान, वैगन आदि हटा दें जिससे कि आग अधिक न फैल सके। मौके पर उपस्थित सीनियर मोस्ट ऑफिशियल वहाँ bucket chain system, fire party, rescue party और वॉच पार्टी आदि का प्रबंध करें ताकि सही तरीके से कार्य हो सके। जो आग बुझाने वाले यंत्र उपलब्ध हों उन्हें तुरंत प्रयोग किया जाना चाहिए ताकि आग को बुझाया जा सके। फायर ब्रिगेड के पहुँचने पर फायर ऑफिसर को नज़दीक उपलब्ध पानी के बारे में तुरंत बताना चाहिए और उन्हें जिस सहायता की ज़रूरत हो तुरंत उपलब्ध कराया जाना चाहिए। आग के कारण की जांच की जानी चाहिए। यदि कोई क्लू मिले तो उसे सुरक्षित कर लिया जाना चाहिए। अग्निशामकों की किस्में और उनके उपयोग। अग्निशामक चार प्रकार के होते हैं: soda, acid type, foam type, dry chemical powder type, carbon dioxide type. Soda acid type अग्निशामक, उसका डिस्चार्ज नोजल अग्निशामक के बॉडी के ऊपर ही होता है। इसका प्रयोग लकड़ी, कागज़, कपड़ा आदि जहाँ केवल ठंडा करके आग बुझाने की ज़रूरत हो वहाँ किया जाता है। इसका प्रयोग बिजली संयंत्रों, पेट्रोल, पेंट आदि की आग बुझाने के लिए नहीं करना चाहिए। इसको प्रयोग करने के लिए इसका प्लंजर किसी भी कठोर वस्तु से टकराया जाता है। प्लंजर नीचे जाने के बाद वापस आ जाता है और गैस नोजल से बाहर निकलने लगती है।
ड्राई केमिकल पाउडर टाइप अग्निशामक। इसका प्रयोग कार, गैस सिलेंडर, ट्रांसफार्मर, बिजली की मोटर, बैटरी चार्जिंग रूम आदि में आग बुझाने के लिए किया जाता है। अग्निशामक का वजन महसूस करके यह जाना जा सकता है कि अग्निशामक कार्य करने लायक है या नहीं। इसका प्रयोग करने के लिए अग्निशामक को हाथ में लेकर इसे स्प्लिंडल नाब से सेफ्टी क्लिप को हटा देते हैं। अग्निशामक को दाहिने हाथ से ठीक से पकड़ते हुए बाएँ हाथ से नाब को छेड़ें। अग्निशामक से निकलते हुए पाउडर को आग लगी हुई सामग्री पर डालें। कार्बन डाई ऑक्साइड टाइप अग्निशामक। अग्निशामक के सिरे पर एक हुई वाल्व लगा होता है। इससे में एक डिस्चार्ज ट्यूब हार्न के साथ लगी होती है। इसका प्रयोग बिजली की आग बुझाने के लिए किया जाता है, जहाँ बिजली बंद न की जा सके, जहाँ बिजली का कुचालक होता है। इसके अतिरिक्त इसका प्रयोग नाजुक मशीनों या यंत्रों की आग बुझाने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग करने के लिए अग्निशामक को लेकर आग लगी जगह पर ले जाएँ। बाएँ हाथ से डिस्चार्ज हॉर्न को पकड़ लें, दूसरे हाथ से व्हील वाल्व को घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में घुमाएँ। डिस्चार्ज को जलते हुए सामग्री की ओर कर दें। इसका डिस्चार्ज सनो की शक्ल का होता है। सनो से हाथ को जलने से बचाने के लिए हाथ के दस्ताने का प्रयोग करें। धन्यवाद।